हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indira Gandhi national open university से mba admission 2024 के बारे में Complete Information आपको प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले IGNOU से एमबीए करने के लिए किस मोड में एमबीए प्रोवाइड की जाती है, कितनी फीस है, कितनी कोर्स की ड्यूरेशन है, क्या मोड रहेगा, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, एडमिशन कैसे होता है, एंट्रेंस या विदाउट एंट्रेंस, इसके अलावा एडमिशन डेट्स, लिंक के बारे में Complete Information आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले welcome to my YouTube channel AIS EDUCATIONS. जैसा कि आप सभी को पता है, Indira Gandhi national open university का एमबीए रिवाइज्ड प्रोग्राम जारी किया जा चुका है और 2024 से इसमें एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो दो तरह से IGNOU admission एमबीए में प्रोवाइड करती है। पहला है MBA open distance learning, ODL mode जिसे कह सकते हैं आप, क्लियर लिखा है मोड ओडीएल, और दूसरा है mba Online. तो ऑनलाइन मोड है वो सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही होती है और ओडीएल मोड में आपके पेन एंड पेपर मोड से एग्जाम होते हैं। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है। और ऑनलाइन मोड का आपके पास ऑप्शन तो होता है, आप चाहें तो पेन एंड पेपर में भी दे सकते हैं, लेकिन आप चाहे तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी दे सकते हैं ऑनलाइन मोड के अंदर, जो कि ओडीएल मोड में नहीं होता है। तो ऑनलाइन मोड वाली डिग्री ऑनलाइन मोड से रहेगी और ओडीएल वाली डिग्री जनरल रहेगी, जो जनरल डिस्टेंस एजुकेशन की होती है। तो ये तो पहला पॉइंट था। अभी बात करेंगे कि इसके लिए कितनी कोर्स की फीस IGNOU ने रखी हुई है और किस किस स्ट्रीम में एमबीए ऑफर किया गया है। तो जो ओपन डिस्टेंस लर्निंग यानी कि ओडीएल मोड है, इसमें एमबीए एक तो नॉर्मल वाला, दूसरा master of business administration financial management, तीसरा एचआरएम, चौथा मार्केटिंग मैनेजमेंट और ऑपरेशंस मैनेजमेंट। तो अलग अलग स्ट्रीम है पांचों, एक जनरल है, चार पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन स्ट्रीम है। ये ओडीएल मोड में ऑफर किए जाते हैं, जबकि ऑनलाइन मोड में only and only MBA common वाला ही ऑफर किया गया है अभी तक। तो अभी नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, फीस कितनी है। तो मिनिमम ड्यूरेशन कोर्स की दो साल है और मीडियम इंग्लिश है, स्पेशलाइजेशन तो आपको पता ही है। अभी फीस की बात करेंगे तो जो ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड है, ओडीएल मोड जिसे कह सकते हैं, तो ओडीएल मोड में IGNOU ने फीस रखी है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये पर सेमेस्टर, पहले, दूसरे और चौथे सेमेस्टर में, और तीसरे सेमेस्टर के लिए सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये plus registration fees and development fees जो अप्लीकेबल रहेगी वो रहेगी। अभी एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात की जाए, फीस ऑनलाइन मोड की भी सेम है। ऑनलाइन मोड में सभी सेमेस्टर्स की पंद्रह हज़ार पाँच सौ लिखी है और आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसी तरह फीस का पॉइंट हो गया आपका। अभी नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है। आपके पास कोई भी बैचलर डिग्री जो कि मिनिमम तीन साल ड्यूरेशन की हो और फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ आपने पास की हुई हो, या फिर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से संबंधित हैं तो फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स भी चलेंगे। एलिजिबिलिटी कंडीशंस ऑनलाइन और ओडीएल मोड दोनों के लिए सेम है। तो जो ऑनलाइन मोड है उस कोर्स का नाम है एमबीए ओएल और जो जनरल है उसके कोर्स एमबीए नॉर्मली MBA है, फिर MBA FM, इस तरह MBA HM, HRM वाला, तो इस तरह कोर्स के नाम रखे गए हैं। अब मेन पॉइंट पर आते हैं कि IGNOU एडमिशन कब प्रोवाइड करती है और कैसे एडमिशन होता है। तो IGNOU के इस MBA कोर्स में विदाउट एंट्रेंस टेस्ट एडमिशन होता है। पहले ओपन मेरिट होता था जिसे अब हटा दिया गया, अब डायरेक्ट एडमिशन होता है परसेंटेज बेस पे। डायरेक्टली जो एडमिशन करते हैं उनका हो जाता है, और जिनका परसेंटेज जो मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो फुलफिल हो तो एडमिशन हो जाता है। और अभी बात करेंगे कि एडमिशन आपका कब ओपन होता है, मेन पॉइंट पर आते हैं। तो एडमिशन जो MBA प्रोग्राम है इसका IGNOU 2024 के अंदर जनवरी और जुलाई सेशन के अंदर एडमिशन लेगी। तो जनवरी सेशन के एडमिशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और जो इनिशियली जनवरी 31 लास्ट डेट रहती है, बाद में फरवरी या मार्च तक भी एक्सटेंड हो सकती है। इसके अलावा जुलाई 24 सेशन के एडमिशन जून के फर्स्ट वीक तक ओपन हो जाते हैं या उससे पहले भी ओपन हो जाते हैं, और एडमिशन आपके चलते हैं वो चलते हैं अगस्त तक लगभग। तो डेट एक्सटेंड भी होती है, अकॉर्डिंगली आप देख पाएंगे। जब भी एडमिशन ओपन होते हैं हम वीडियो अपडेट करते हैं। कैसे एडमिशन करना है इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं IGNOU के नए अपडेट के साथ।